एक्सरसाइज 2.4 करेंगे हम लोग, ठीक है। 2.4 के पहले चार क्वेश्चन ही करवा रहा हूँ अभी, ठीक है। Ameena thinks of a number, उसने एक नंबर के बारे में सोचा अमीना ने, तो क्या नंबर सोचा होगा? लेट द नंबर भी क्या करूँ, आपको पता होना चाहिए वो answer. Let the number be x, हाँ ठीक है, ठीक है, let the number be x. उसके बाद उसने क्या करा, and subtract five by two from it. जो जो ये बोल रहे हैं वो करते रहो। इसने इसमें से फाइव बाई टू को क्या कर दिया, सब्ट्रैक्ट कर दिया। She multiply the result by eight, इसका जो रिजल्ट है उसको किससे मल्टीप्लाई कर दिया, एट से, ठीक है। The result now obtained is three time the same number she thought of. इसका मतलब हुआ कि जो नंबर उसने सोचा था, जो नंबर उसने सोचा था, अब जो आंसर आया वो उसका तीन गुना आया है। उसने क्या नंबर सोचा था, एक्स, अब जो आंसर आया उसका कितने गुना आया है, तीन गुना, तो इसलिए थ्री एक्स आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तीन गुना मतलब three x. The number she thought of, she thought of मतलब जो उसने सोचा था, वो उसने एक्स सोचा था ना, तो थ्री एक्स आ जाएगा यहाँ पर। अब इसको बस सॉल्व करना है, कैसे, एट को एक्स से करोगे एट एक्स हो जाएगा, ऊपर वाला नंबर ऊपर से ही मल्टीप्लाई होता है, पता होगा, एट फाइव ज़ा फोर्टी, टू ऐसे का ऐसे ही रहेगा, ट्वेंटी आ जाएगा यहाँ पे, प्लस का थ्री एक्स इधर चला जाएगा, माइनस का हो जाएगा, माइनस का ट्वेंटी उधर जाके प्लस का ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है जी। फाइव इधर मल्टीप्लाई है, उधर जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड, तो आंसर कितना आ जाएगा इसका, फोर, ठीक है, आसान है सब। Next, a positive number is five times the another number. एक पॉजिटिव नंबर है वो दूसरे नंबर के फाइव टाइम्स है, तो लेट द नंबर भी क्या करूँ इसमें भी, एक्स, तो जो सेकंड नंबर है वो कितना आ जाएगा, फाइव टाइम्स है ना, तो कितना आ जाएगा यहाँ, फाइव एक्स, है ना। If twenty one is added to both the numbers, twenty one is added to both the numbers मतलब एक्स में भी ट्वेंटी वन ऐड किया जाए और फाइव एक्स में भी ट्वेंटी वन ऐड किया जाए, तो क्या होगा, क्या चाह रहे हैं ये, becomes one number becomes twice the other number, है ना। जो एक नंबर है वो दूसरे के क्या हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा, है ना। तो ये जो है हमारा नंबर, ये इस नंबर के ट्वाइस हो जाएगा, ठीक है। ये वाला नंबर जो है वो इस नंबर के क्या हो जाएगा, ट्वाइस। हमेशा छोटे वाला ही दो गुना होता है, ये एक्स छोटा है ना फाइव एक्स से, तो इसलिए ये टू टाइम्स हो जाएगा। लिखा हुआ है ना साफ साफ ट्वाइस, ट्वाइस मतलब दो गुना। तो खाली एक्स से मल्टीप्लाई नहीं होगा, इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा ये। तो टू को एक्स से करोगे टू एक्स आ जाएगा, टू को ट्वेंटी वन से करोगे फोर्टी टू आ जाएगा, ठीक है जी। अब जो है ट्वेंटी वन इधर आ जाएगा फोर्टी टू के साथ, और प्लस का टू एक्स इधर चला जाएगा, माइनस का टू एक्स हो जाएगा। फोर्टी टू में से ट्वेंटी वन गया ट्वेंटी वन, थ्री इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर जाके क्या हो जाएगा डिवाइड, ठीक है जी। एक एक्स आ गया सेवन, फाइव एक्स भी निकाल लेना सेकंड नंबर, ठीक है। व्हाट आर द नंबर, दोनों नंबर्स पूछे हैं ना, तो सेकंड नंबर कितना हो जाएगा, फाइव एक्स है ना, फाइव एक्स मतलब five multiply by x, x कितना है सेवन, तो फाइव सेवन से शायद पता होगा थर्टी फाइव होता है। ये हमारा आंसर।
अब थर्ड क्वेश्चन और फोर्थ क्वेश्चन एक जैसे हैं, दोनों थोड़े हाई लेवल के हैं, दोनों एक ही बारी में सुनना, ध्यान से सुनना। Sum of the digit of a two digit number is nine दो डिजिट का नंबर है, ठीक है, उसका सम कितना नाइन दो डिजिट का नंबर मतलब वो नंबर थर्टी सिक्स भी हो सकता है सेवेंटी टू भी हो सकता है। देखो दोनों का टोटल नाइन बन रहा है थ्री और सिक्स नाइन सेवन और टू नाइन एट्टी वन भी हो सकता है एटीन भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है है ना? तो अभी हमें नहीं पता वो कौन सा नंबर आने वाला है, ठीक है? तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए डिजिट्स वाला, जब भी डिजिट्स वाला क्वेश्चन आ जाए तो आपने वंस प्लेस को भी कुछ लेट कर देना है और टेंस प्लेस को भी लेट कर देना है, ठीक है? अगर आपने फोर्थ फिफ्थ में मैथ्स पढ़ा है तो आपको ये ये वंस प्लेस होती है टेंस प्लेस होती है, याद होगा। तो वंस प्लेस को आपने एक्स लेट कर देना है, ठीक है? और टेंस प्लेस को कितना लेट करोगे? सम इनका नाइन है ना तो टेंस प्लेस को कितना लेट करोगे? बताता हूँ कितना लेट कर, करना है टेंस प्लेस को। अगर मान लो वंस प्लेस का नंबर फाइव हो तो टेंस प्लेस का कितना होगा जब टोटल नाइन बन रहा है तो? नाइन में से फाइव गया फोर आ जाएगा ना तो नाइन में से माइनस करा ना इसको, है ना? तो ऐसे ही जो टेंस प्लेस का डिजिट होगा वो कैसे आएगा? नाइन में से इस नंबर को माइनस करके। ये नंबर अभी नहीं है हमारे पास एक्स है तो एक्स माइनस लिख दो, ठीक है? हमेशा ऐसे ही करना है, एक एक्स दूसरा नाइन माइनस एक्स, ठीक है? अब ये क्या कह रहे हैं? When we interchange the digits ये सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है, इसमें इंटरचेंज करेंगे जब भी डिजिट्स को। इंटरचेंज मतलब पहले वंस प्लेस पे ये था और टेंस प्लेस पे ये था, अब वंस प्लेस पे ये हो जाएगा और टेंस प्लेस पे ये हो जाएगा। इंटरचेंज मतलब रिवर्स करना है ना, पोजीशंस को रिवर्स करना। जो वंस प्लेस का है वो टेंस प्लेस पे चला जाएगा और जो टेंस प्लेस का है वो वंस प्लेस पे चला जाएगा। जब भी हम इंटरचेंज करें, एक चीज़ याद रखनी है आपने, जब भी हम इंटरचेंज करेंगे आपने एक चीज़ याद रखनी है, क्या? वंस प्लेस वाले को वन से मल्टीप्लाई करना है, टेंस प्लेस वाले को टेन से मल्टीप्लाई करना है। वंस प्लेस वाले को वन से मल्टीप्लाई करना है, टेंस प्लेस वाले को टेन से मल्टीप्लाई करना है। साइन हमेशा बीच में माइनस का ही आएगा। जब हम इंटरचेंज करेंगे, it is found that the resulting new number, ठीक है, बाय ट्वेंटी सेवन। ये कह रहे हैं जो नया नंबर है ना वो पुराने वाले से ट्वेंटी सेवन बड़ा है। तो पुराने वाला नंबर ये था ना, है ना, जब वंस प्लेस वाला ओरिजिनल ही रहा, वंस प्लेस वाला एक्स रहा, है ना, और टेंस प्लेस वाला नाइन माइनस एक्स रहा। तो ये जो नया नंबर है इससे सत्ताईस बड़ा है। एक बार क्वेश्चन में लाइन जरूर पढ़ो, ये जो नया नंबर है, ठीक है, बुक में जो क्वेश्चन है उसमें लाइन जरूर पढ़ो। जो नया नंबर है वो इससे ट्वेंटी सेवन क्या है, बड़ा है। तो इसमें ट्वेंटी सेवन क्या कर देंगे हम लोग, ऐड कर देंगे। अब इसको बस सॉल्व करना है। टेन को नाइन से भी करेंगे, पता होगा टेन को एक्स से भी करना है, plus one x plus twenty seven as it is लिखा जाएगा। इधर भी सॉल्व करो, ten x as it is. अब वन को दोनों से करेंगे, वन से मल्टीप्लाई करने में तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता। टेन एक्स में से एक्स गया, टेन एक्स में से एक्स मतलब वन एक्स गया तो नाइन एक्स आया, plus nine as it is लिख दो। नाइन्टी का लाइक टर्म देखो कौन से, twenty seven, ninety plus twenty seven पता होगा कितने होते हैं, वन वन सेवनटीन, ठीक है जी। Ten x plus one x minus plus minus sign बढ़ेगा।
ठीक है, अब क्या करोगे? प्लस का नाइन इधर ले आओ, माइनस का नाइन हो जाएगा, और ये माइनस का नाइन एक्स अपने एक्स वाले के साथ भेज दो, लाइक टर्म्स को जोड़ना है ना। नाइन एक्स और नाइन एक्स कितने हो जाएँगे? Eighteen x. One hundred seventeen में से नाइन गया वन हंड्रेड एट, एटीन उधर मल्टीप्लाई है, इधर जाके क्या हो जाएगा? डिवाइड। एटीन सिक्स डायरेक्ट काट सकते हो आप इसको, ठीक है। वंस प्लेस वाला कितना आ गया है? सिक्स, टेंस प्लेस वाला कितना आ जाएगा? यहाँ पे लिख दूँ ones place, ones place digit is equal to six, ठीक है। और टेंस प्लेस डिजिट कितना आ जाएगा? कितना था वैसे? नाइन माइनस एक्स ना, तो नाइन माइनस एक्स मतलब नाइन माइनस एक्स कितना है? सिक्स, तो ये थ्री आ जाएगा। तो इसका थर्टी सिक्स आंसर आ जाएगा। थर्टी सिक्स कैसा? वंस प्लेस वाला पहले लिखेंगे और टेंस प्लेस वाला बाद में लिखेंगे, पता होगा ये तो, छोटी क्लास में करें, वंस प्लेस वाला यहाँ, टेंस प्लेस वाला यहाँ। अगला क्वेश्चन देखो, खुद भी कर सकते हो वैसे। One of the two digits of a two digit number is three times the other, है ना, ये भी सेम है, जैसे उसमें टोटल नाइन बैठ रहा था ना पिछले क्वेश्चन में, इसमें एक नंबर दूसरे के तीन गुना है, साफ साफ लिखा हुआ है यहाँ पे थ्री टाइम्स। एक बार क्वेश्चन जरूर पढ़ा करो, ठीक है। Let the ones place digit be x और टेंस प्लेस डिजिट कितना हो जाएगा, उसके तीन गुना है तो थ्री एक्स कर दो, ठीक है जी। अब वंस प्लेस वाला यहीं रहेगा, टेंस प्लेस वाला यहीं रहेगा। अब इसको क्या करना है, एक्सचेंज करना है। जब हम इंटरचेंज करेंगे, देखो इसमें इंटरचेंज वाली बात है, क्वेश्चन नहीं पढ़ रहा हूँ ये, अब आप खुद पढ़ना है, बस मैंने इंटरचेंज वर्ड आपको दिखा दिया। जब भी इंटरचेंज आ जाए तो इनकी पोजीशंस को एक्सचेंज करना है। कैसे, थ्री एक्स वंस प्लेस पे आ जाएगा और ये जो है एक्स है वो टेंस प्लेस पे आ जाएगा। अब रूल क्या था, वंस प्लेस वाले को वन से, टेंस प्लेस वाले को टेन से, यहाँ पे भी वंस प्लेस वाले को वन से और टेंस प्लेस वाले को टेन से, बीच में प्लस का साइन ज़रूर आएगा, ठीक है। यहाँ पे भी प्लस का साइन आएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर हम इंटरचेंज करते हैं और ऐड करते हैं रिजल्टिंग नंबर को ओरिजिनल नंबर में, ये रहा आपका रिजल्टिंग नंबर, ये रहा आपका ओरिजिनल नंबर, क्या करते हैं हम उसमें ऐड करते हैं, ऐड मतलब प्लस करते हैं, ठीक है। तो हमारा नंबर कितना आता है, you get, you get मतलब हमें कितना मिलेगा, एट्टी एट। बस अब आपने इसको सॉल्व करना है और आंसर आ जाएगा। कैसे, टेन थ्री ज़ा थर्टी, यहाँ पे वन एक्स, यहाँ पर टेन एक्स ही आ जाएगा, यहाँ पर वन थ्री ज़ा थ्री होता है, पता होगा ये बात, ठीक है। इन चारों को प्लस करके, चारों ही एक्स है, चारों प्लस कर दो, थर्टी और थर्टी वन, थर्टी और वन थर्टी वन, थर्टी वन और टेन कितने होते हैं, फोर्टी वन, फोर्टी वन और थ्री कितने होते हैं, फोर्टी फोर एक्स आ जाएगा यहाँ पे, फोर्टी फोर इधर मल्टीप्लाई है, इधर जाके डिवाइड हो जाएगा, डायरेक्ट फोर्टी फोर टू ज़ा एटी एट। अगर ऐसे डायरेक्ट नहीं काटना आता आप इसको टू टू से काटो, इलेवन से काटो, आपकी इच्छा है, ठीक है जी। एक्स टू आ गया है, मतलब कि ये टू आ गया है, तो टेंस प्लेस वाला डिजिट कितना आएगा, यहाँ पे लिख दूँ पिछले क्वेश्चन की तरह कि वंस प्लेस डिजिट आपका कितना आया टू, और टेंस प्लेस डिजिट कितना आ जाएगा थ्री एक्स, है ना, मतलब कि थ्री एक्स था ना, मतलब कि three multiply by two, x की जगह टू भर देंगे तो सिक्स, तो सिक्सटी टू इसका आंसर, कोई कन्फ्यूजन तो नहीं, वंस प्लेस वाला पहले और टेंस प्लेस वाला बाद में।